हाँ तो मित्रों, स्वागत है आप लोगों का हमारे इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में। तो मित्रों, आज का हमारा ये पांचवा लेक्चर है Electrostatics का, जिसमें कि हमें पढ़ना है दो आवेशों के बीच संतुलन। दो आवेशों के बीच किसी तीसरे आवेश को जब रखते हैं तो हमें संतुलन की अवस्था कहाँ प्राप्त होती है, इसी के बारे में हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो देखिए, यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट में दिया गया है, जब आवेश समान प्रकृति या प्रवृत्ति के होते हैं तो संतुलन की अवस्था उनके बीच में प्राप्त होती है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे मान लीजिए Q1 आवेश है और यहाँ पर एक Q2 आवेश है, ये दोनों एक दूसरे से आर दूरी पर स्थित हैं। ठीक है, ये दोनों एक दूसरे से आर दूरी पर स्थित हैं। ये देखिए, ये भी प्लस आवेश है और ये भी प्लस आवेश है। ठीक है, तो बोला गया है कि इसके बीच में कहाँ पर कोई तीसरा आवेश रखें कि हमें संतुलन की अवस्था प्राप्त हो। तो मान लीजिए हम जब समान प्रकृति का आवेश रहता है तो जो संतुलन की अवस्था प्राप्त होती है वो बीच में प्राप्त होती है, यहाँ पर इनके मध्य पॉइंट में संतुलन की अवस्था हमें प्राप्त होती है। अच्छा, अब दूसरा पॉइंट समझ लेते हैं। देखिए, जब आवेश विपरीत प्रकृति के होते हैं तो संतुलन की अवस्था उनके बाहर प्राप्त होती है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर कोई आवेश Q1 है, प्लस Q1, आर दूरी पर यहाँ पर माइनस क्यू टू है। ठीक है, इन दोनों के जो बीच की दूरी है वो स्मॉल आर है। तो इन दोनों के बीच जो संतुलन की अवस्था हमें प्राप्त होगी वो बाहर प्राप्त होगी। मान कर चलिए यहाँ पर, ठीक है, ये जो आवेश है प्लस आवेश, इस बिंदु पर क्यू नॉट आवेश रखा जाए तो इसको इधर की ओर धक्का देगा और ये जो माइनस क्यू आवेश है इसको अपनी ओर आ, अपनी ओर आकर्षित करेगा। ठीक है मित्रों, तो जब आवेश विपरीत प्रकृति के होते हैं तो संतुलन की अवस्था उनके बाहर प्राप्त होती है। इतनी बात आप लोग नोट पॉइंट करके कहीं लिख लीजिएगा ताकि हम लोग आगे चलकर इसकी अच्छी तरह से उपयोग कर सकें। ठीक है मित्रों, तो आइए इस पर एक सवाल कर लेते हैं। देखिए, हाँ तो मित्रों, ये रहा हमारा पहला सवाल। देखिए, दिया गया है चार कूलाम व पच्चीस कूलाम के दो आवेश एक दूसरे से दस मीटर की दूरी पर हैं, इनके मध्य तीसरा आवेश कहाँ रखें कि संतुलन की अवस्था हमें प्राप्त हो जाए। तो देखिए, हम लोग सबसे पहले इसके डायग्राम को समझेंगे, उसके बाद इस सवाल को हल करेंगे। तो देखिए, यहाँ पर हल लिखते हुए इस डायग्राम को हम लोग समझते हैं।
ठीक है, चार कुलाम व पच्चीस कुलाम के दो आवेश एक दूसरे से दस मीटर की दूरी पर रखे हैं। यहाँ पर चार कुलाम का आवेश, यहाँ पर पच्चीस कुलाम का आवेश, ये दस मीटर की दूरी पर रखे हैं। ठीक है, इसके मध्य, इनके मध्य तीसरा आवेश कहाँ रखें कि संतुलन की अवस्था में प्राप्त हो जाए। तो हम मान के चलिए यक्स मीटर पर हम मान के चल रहे हैं क्यू नॉट आवेश को रखने पर हमें संतुलन की अवस्था प्राप्त हो जा रही है यहाँ पर। ठीक है, ये दूरी हमने यक्स मान लिया, यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी दस मीटर है और यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी निकालेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा दस माइनस यक्स मीटर। ठीक है, देखिए ये जो चार कुलाम का आवेश है इस पर बल लगाएगा इधर की ओर एफ वन, और ये जो है बल लगाएगा इधर की ओर एफ टू। ठीक है, तो देखिए यहाँ से हम लोग कुलाम चाचा के नियम से बल निकाल ले रहे हैं। एफ वन बल निकालते हैं, यहाँ से हो जाएगा वन अपान में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, और देखिए यहाँ पे चार कुलाम, यहाँ पे क्यू नॉट है, तो पहला आवेश हो जाएगा चार कुलाम का और दूसरा आवेश हो जाएगा क्यू नॉट. दूरी कितनी है यक्स मीटर। यहाँ से अगर एफ वन निकाला जाए तो देखिए वन अपान में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट चार कुलाम अपान में यक्स, ये हमारा हो जाएगा समीकरण नंबर एक। अच्छा, अब निकाल लेते हैं एफ टू बल। तो यहाँ पर देखिए एफ टू बराबर हो जाएगा वन अपान में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट. देखिए पहला आवेश क्यू नॉट है, दूसरा आवेश पच्चीस कुलाम का, यहाँ पर हो जाएगा क्यू नॉट इंटू पच्चीस कुलम अपान में हो जाएगा दूरी टेन माइनस यक्स का स्क्वायर, यहाँ पे स्क्वायर रहेगा। ठीक है, तो आप लोग इसके लिए घबराइएगा मत। देखिए अब यहाँ से एफ टू निकल जाएगा वन अपान में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट पच्चीस क्यू नॉट अपान में दस माइनस यक्स का स्क्वायर। तो देखिए ये जो हमारा आवेश क्यू नॉट है ये संतुलन की अवस्था में है, तो यहाँ से हमारा एफ वन बराबर हो जाएगा एफ टू। ठीक है, तो देखिए एफ वन का मान है वन अपान में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट क्या है चार कुलाम क्यू नॉट अपान में यक्स स्क्वायर बराबर करेंगे। यहाँ पर हमारा एफ टू जो मान निकला है।
समीकरण में इसको दो मान लीजिएगा। यहाँ पर देखिए वन अपान में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट और यहाँ पे पच्चीस कूलाम क्यू नॉट और यहाँ पे दस माइनस यक्स का स्क्वायर। ठीक है मित्रों, तो देखिए ये और ये आपस में कट जाएगा, बचेगा यहाँ पर देखिए चार क्यू नॉट अपान में यक्स स्क्वायर। अब इन दोनों का हम लोग तिर्यक गुणा कर ले रहे हैं, उसके बाद जो होगा सो देखा जाएगा। ठीक है मित्रों, तो यहाँ पे आ जाएगा फोर क्यू नॉट अपान में यक्स स्क्वायर बराबर यहाँ पे पच्चीस क्यू नॉट अपान में ten minus x square whole square यहाँ पे रहेगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए क्यू नॉट क्यू नॉट से भी कट जाएगा। देखिए इसको हम यहाँ पे ले जाएंगे और इसको यहाँ पर लाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए दस माइनस यक्स का स्क्वायर हो जाएगा अपान में यक्स स्क्वायर बराबर यहाँ पर पच्चीस हो जाएगा और इसको नीचे ले जाएंगे तो चार हो जाएगा। दोनों पक्षों का हम लोग क्या कर देंगे, रूट कर देंगे। ठीक है, यहाँ से देखिए ये स्क्वायर ये स्क्वायर ख़त्म हो जाएगा, तो यहाँ पे दस माइनस यक्स आ जाएगा अपान में यक्स, और देखिए इसका वर्ग करेंगे तो पाँच हो जाएगा और इसका वर्ग करेंगे तो दो हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से इसको हल कर लेते हैं। फाइव यक्स बराबर हो जाएगा यहाँ पे बीस, बीस हो जाएगा और यहाँ पे माइनस टू यक्स, इसको इधर लाएंगे तो यहाँ पे five x plus two x बराबर बीस हो जाएगा। इसको जोड़ देंगे तो सेवन यक्स बराबर बीस हो जाएगा, यक्स बराबर यहाँ से बीस पान में सात आ जाएगा। अगर यहाँ से यक्स बराबर निकाला जाए तो यहाँ पे लगभग देखिए सात दूना के चौदह, यहाँ पे लगभग two point one zero something something कुछ आएगा, तो यही आप लोगों का आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए दो पॉइंट दस मीटर की दूरी पर हमें संतुलन की अवस्था हमें प्राप्त होगी। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ तक की बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी। समझ में आ गई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। आज से जो हमारा आवेश है ये बिल्कुल पूरी तरह से ख़त्म हो गया है। कल से हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में बात करेंगे। ठीक है मित्रों, तब तक के लिए धन्यवाद।